अगर हम Post Office की सबसे पॉपुलर स्कीम्स की बातें करें तो Monthly Income Scheme, जिसको पॉपुलरली MIS के नाम से भी जाना जाता है, ये एक Post Office की one of the best scheme में से एक है। तो 1 अप्रैल 2023 से भारत की सरकार ने Post Office की जो MIS scheme है यहाँ पर कुछ चेंजेस कर दिए हैं। Post Office की जो MIS scheme है उसकी interest rate में भी चेंजेस किए गए हैं और जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वहाँ पर भी कुछ चेंजेस कर दिए गए हैं। और आज की video में मैं इन्हीं चेंजेस के बारे में आपसे बातें करने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की video को फटाफट शुरू करते हैं। अगर हम Post Office की MIS scheme की बातें करें तो Post Office की Monthly Income Scheme एक एक्सक्लूसिव Post Office की स्कीम है। मतलब इस स्कीम को हम सिर्फ और सिर्फ Post Office पर जाकर ही खुलवा सकते हैं। इस स्कीम में अगर हम चाहें तो single अपने नाम पर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, अगर हम चाहें तो जॉइंट भी इस स्कीम के तहत इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और जॉइंट मैक्सिमम तीन व्यक्ति अगर चाहे तो इस स्कीम के तहत इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो इन्वेस्टमेंट होगी वो यहाँ पर इक्वली भाग कर दिया जाएगा। मतलब जो Monthly Income Scheme में अगर हम तीन व्यक्ति इन्वेस्ट करते हैं तो तीनों की जो शेयर है वहाँ पर एक ही होगी। अगर इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बातें करें तो Post Office की MIS scheme की मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट रखी गई है एक हज़ार रुपये और उसके बाद इन मल्टीपल्स ऑफ थाउजेंड इस स्कीम के तहत हम इन्वेस्टमेंट करवा सकते हैं। अब मल्टीपल्स ऑफ थाउजेंड का मतलब है जो भी हमारी इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगी वो एक हज़ार रुपये के हिसाब से होगी। जैसे एक हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये ऐसे। लेकिन अगर हम दस हज़ार पाँच सौ रुपये इन्वेस्टमेंट करवाना चाहे या फिर एक लाख सात सौ रुपये इन्वेस्टमेंट करवाना चाहे तो ऐसे इन्वेस्टमेंट हम नहीं करवा सकते। तो दस हज़ार पाँच सौ रुपये की जगह या तो हम दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करेंगे या फिर हम ग्यारह हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन उसके बीच में हम इन्वेस्टमेंट नहीं करवा सकते। तो ये आपको ध्यान में रखनी है। अब जो पहला चेंज हुआ है वो चेंज हुआ है Post Office की MIS scheme की मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर। अब पहले क्या था, Post Office की जो MIS scheme थी उसकी मिनिमम में जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट थी अगर हम single खुलवाते थे तो वो थी 4.5 लाख रुपीज़ और अगर हम जॉइंट खुलवाते थे वो तो वो थी 9 लाख रुपए। लेकिन 1 अप्रैल 2023 से ये जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट है इसकी लिमिट को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, डबल कर दिया गया है लगभग। अब अगर हम 1 अप्रैल 2023 के बाद इस स्कीम के तहत इन्वेस्टमेंट करते हैं, अगर हम single खुलवाते हैं तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट अभी 4.5 लाख से बढ़ाकर 9 लाख रुपए कर दिया गया है, मतलब इसे डबल कर दिया गया है। और अगर हम जॉइंट खुलवाते हैं तो 9 लाख रुपए से बढ़वाकर इसे अभी 15 लाख रुपए कर दिया गया है। तो ये काफ़ी बड़ा चेंज हुआ है Post Office की MIS scheme में फ्रॉम फाइनेंशियल ईयर 2023-24 और ये अभी लागू हो गई है 1 अप्रैल 2023 से ये जो चेंजेस है ये अभी लागू हो गई है। अब अगर हम इंटरेस्ट की बातें करें, जो भी इंटरेस्ट हमें मिलेगी Post Office की MIS scheme में वो इंटरेस्ट एवरी मंथ हमारी जो सेविंग अकाउंट है वहाँ पर क्रेडिट कर दिया जाएगा। अगर हमारी Post Office में सेविंग अकाउंट है तो उस सेविंग अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अगर हमारी एक दूसरे बैंक में अकाउंट है तो उसी सेविंग अकाउंट में इस पैसे को क्रेडिट कर दिया जाएगा, जो इंटरेस्ट अमाउंट हमारी आ जाती है Post Office की MIS scheme, और इसीलिए इसे Monthly Income Scheme भी कहा जाता है।
अब अगर यहाँ पर टैक्स बेनिफिट की बातें करें तो टैक्स बेनिफिट इस स्कीम के तहत हमें नहीं मिलती है। जो भी हमारी इंटरेस्ट अमाउंट है वो फुल्ली टैक्सेबल हो गई। अगर हमारी इनकम टैक्स के अंदर हम आते हैं तो इनकम टैक्स में जितनी भी हमारी जो भी लाइबिलिटी है वो हमें पे करना है। और अगर टीडीएस डिडक्शन की बातें करें तो टीडीएस डिडक्शन भी इस स्कीम में जो भी इंटरेस्ट है वहाँ पर हो जाती है। Post office MIS scheme की मैच्योरिटी पीरियड होती है पाँच सालों की। और अगर हम interest rate की बातें करें तो जो दूसरी चेंज हुई है एक अप्रैल 2023 से, वो हुई है Post Office की MIS scheme की interest rate पर। Post Office की जो MIS scheme की interest rate है every quarter government of India इसे रिव्यू करती है, कभी बढ़ाती है कभी घटाती है, तो कभी इसे सेम ही रखा जाता है। और अभी जो सेकेंड क्वार्टर चल रही है साल 2023 की फ्रॉम अप्रैल टू जून 2023, तो उसके लिए जो Post Office की जो MIS scheme की interest rate है उसको अभी Government of India ने 1 अप्रैल 2023 से बढ़ा दिया है। 7.10% लास्ट क्वार्टर में interest rate थी, उससे बढ़ाकर 0.30% अभी बढ़ा दिया गया है और बढ़कर अभी जो नई interest rate है वो हो गई है 1 अप्रैल 2023 से 7.40%। और अभी मतलब जून फ्रॉम अप्रैल टू जून कोई भी व्यक्ति इस स्कीम के तहत इन्वेस्टमेंट करवाते हैं तो उस उनकी पूरे पाँच सालों के लिए जो interest rate है वो या फिर यहाँ पर 7.40% ही रहेगी। अगर दूसरे नेक्स्ट क्वार्टर में अगर घट भी जाती है interest rate तो उससे उनको कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। अगर हम पार्शियल विड्रॉल की बातें करें या फिर प्रीमेच्योर क्लोजर की बातें करें तो पार्शियल विड्रॉल की फैसिलिटी इस स्कीम के तहत हमें नहीं मिलती है और लोन की फैसिलिटी भी हमें नहीं मिलती है, क्योंकि जो इंटरेस्ट जो है वो एवरी मंथ हमारे अकाउंट में आ ही जाता है, लेकिन जो प्रीमेच्योर क्लोजर है इस स्कीम के तहत हमें मिल जाती है, लेकिन वो भी मिलती है after one year of investment. और एक से तीन सालों के बीच जो इन्वेस्टमेंट पीरियड है उसके बीच अगर हम तुड़वाते हैं बीच में ही इस स्कीम को तो two percent of our principal amount यहाँ पर काट लिया जाता है as a premature closure charge के हिसाब से। और अगर हम इसे तीन से पाँच सालों के बीच में करते इसे तुड़वाते हैं तो जो प्रीमेच्योर पेनल्टी है वो वन परसेंट काट लिया जाता है हमारे प्रिंसिपल अमाउंट से। टैक्स की यहाँ पर कुछ भी हमें बेनिफिट नहीं मिलती है, जो भी अमाउंट जैसे कि मैंने आपको कहा यहाँ पर पूरी की पूरी जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो टैक्सेबल है। तो मेनली यही वो दो चेंजेस किए गए हैं Post Office की MIS scheme में। इन्वेस्टमेंट अमाउंट को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है और जो interest rate है वहाँ पर भी पॉइंट थ्री जीरो परसेंट की बढ़ोतरी हो चुकी है। तो मुझे लगता है अभी बढ़ी हुई जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसके साथ ये स्कीम थोड़ी सी मतलब अट्रैक्टिव हो जाती है, लेकिन फिर भी अगर हम interest rate की बातें करें तो सेवन पॉइंट फोर जीरो परसेंट से ज़्यादा interest rate बहुत सारे बैंकों में अभी दिया जा रहा है। चाहे हम एस बी आई की बातें करें, चाहे हम पी एन बी की बातें करें या फिर Post Office की ही दूसरी स्कीम की अगर हम बातें करें तो नॉर्मल सिटीजन के लिए, जनरल सिटीजन के लिए एक, अभी भी एक अच्छी स्कीम है, लेकिन सीनियर सिटीजन को इससे ज़्यादा interest rate मिल रही है Post Office की जो अन्य स्कीम है वहाँ पर, और बैंकों की जो अभी सीनियर सिटीजन की जो एक्सक्लूसिव स्कीम रन हो रही है उस पर। तो मुझे लगता है सीनियर सिटीजन के लिए ये स्कीम अभी भी इतनी अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन अभी अगर हम नॉन सीनियर सिटीजन की बातें करें तो हाँ, कंपैरिजन किया जा सकता है। अगर आप कहेंगे तो मैं कंपेयर करके आपको दिखा भी दूंगा किसी बैंक के साथ Post Office की MIS scheme को और बैंक की MIS scheme के साथ। आशा है इस video को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले video में, तब तक के लिए good bye and take care.